First of all congratulations to all my students who scored really well 10th October के जो टेस्ट के रिजर्स हैं वो मैंने पोस्ट किये हैं अपने community tab में as well as story में आप वहाँ पे जाके देख सकते हो and welcome guys this is Japanese our today's video is all about prediction of 7th November 7th November की prediction की बात करेंगे इस वीडियो में start करने से पहले में आपको ये बता देता हूँ कि it is just a guesswork जो की most of the times सही होता है आप 10th October 15th October की देख सकते हो right तो अभी बात करेंगे 7th November की and let's get started सबसे पहले listening की बात कर लेते हैं तो एक और चीज़ बता देता हूँ अगर आप नए हो then please make sure to subscribe क्योंकि मैं यहां पे सिर्फ और सिर्फ production and overview जो होता है उसकी वीडियो नहीं डालता बट बाकी की भी डालता हूँ जैसे reading section की या फिर listening की या writing या speaking की आप देख सकते हो वीडियो चैनल पर 600 प्लस वीडियो अवेलेबल है काफी beneficial है मैं नहीं बता रहा स्टूरेंस बताते हैं यह ठीक है ओके सो listening पार्ट की बात करते हैं सबसे पहले देखो multiple choice question का number रहेगा काम में इस बार क्योंकि first test है मन्त का and सिर्फ और सिर्फ academic है तो हां listening test जो होगा इस बार का 7th November के उसके chance है काफी easy आने के बढ़ा फिर भी मैं सासाथ आपको यही बताँ को कि आप अपनी preparation रखें daily एक listening test to at least attempt करें moreover listening के skills कैसे बढ़ा सकते है उसके video available है channel पर आप जाके वो देख सकते हो ठीक है अगर बात करें reading की so it will be like below moderate that means easy और moderate के बीच रहेगी जादा chances है easy आने की easy आने के chances थोड़े जादा रहेंगे तो आप के लिए यह better है जिनका 7th November का test है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ academic है यार मैं आगे बताने से पहले बता देता हूं कि please make sure to share this video तक कि और students भी देखें ठीक है तो reading में first passage easy होगा जो last वाला होगा वो ठीक है moderate tough के बीच बीच में होगा और middle वाला moderate होगा that means reading के chance भी इस बार क्या है easy आने के ठीक है easy moderate के बीच रहेगी मतलब उसके उपर नहीं रहेगी easy आ कि हाँ sir काफी बड़े tips हैं तो tips भी तभी वर्क करेंगे आप work करोगे जब तो आप कैसे work करोगे उसके proper one week schedule and one month schedule मैंने already बना के रखे हुए है तो अगर बात करें task one की तो अभी मैं आपको तीन बता देता हूं जो इसकी आने के chances काफी जादा है इस बार काफी time होगा वो भी नहीं है the first one is bar chart second is table and the third one is pie इन तीनों के आने के chances काफी जादा है अभी 7th November को तो आप याद से at least इनकी preparation तो करो अगर नहीं तो मतलब क्या है अगर ये preparation के अलावा try करो की बाकियों की भी करो सिर्फ और सिर्फ इनकी नहीं बाकियों की भी preparation रखो बठा इनकी chances जादा है आने के and if I'm talking about tasks too then there are two options the first one is agree or disagree and second is discuss both views इसकी भी विडियों मने काफी सारी अप्रोट की है राइटिं की आप चैनल पर जाके देख सकते हो moreover अब भी करूंगा तो उसके लिए प्लीज यार मेक्शू तो सब्सक्राइब तो इसके लिए प्लीज यार मेक्शू तो सब्सक्र आप अपनी प्रेपरेशन भी रखे और इसको भी ध्यान में रखें आफ्टर देट यू को फॉर थेस्ट राइट आल थे वेस्ट